हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. Winter flowering plant जिन्हें आप सीड से ग्रो कर सकते हैं, उन फ्लावरिंग प्लांट के बारे में आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं। अगर आप Winter Flowering plant seed से ग्रो करने की सोच रहे हैं तो इनके सीड आपको नर्सरी में, खासकर रोड साइड नर्सरी में आसानी से मिल जाएंगे। इसलिए अगर आप इनके सीड नर्सरी से लेना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा और जो फ्लावरिंग प्लांट आपको पसंद आए उसका नाम आप लिख लीजिएगा और नर्सरी से ले आइएगा। इसके अलावा इनके सीड आपको ऑनलाइन भी आसानी से मिल जाते हैं। सीड का कॉम्बो भी आप ऑनलाइन आसानी से ख़रीद सकते हैं। ऑनलाइन सीड थोड़े महंगे मिलते हैं, लेकिन कभी-कभार भारी डिस्काउंट होता है जिसमें आप सीड को रीज़नेबल प्राइस पर भी ख़रीद सकते हैं। इसलिए आप डेली चेक करते रहें। जिस दिन आपको लगे कि आपके बजट में सीड मिल रहे हैं उस दिन आप परचेज़ कर लीजिए। बात करें इन्हें ग्रो करने की तो 20 से 25 डिग्री टेम्परेचर पर सीड अच्छे से ग्रो होते हैं और इन्हें ग्रो करने का समय सितंबर लास्ट वीक, अक्टूबर, नवंबर में आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप लेट करते हैं तो आप फूलों का आनंद अच्छे से नहीं ले पाते हैं। इसके अलावा अगर आपसे सीड अच्छे से नहीं ग्रो होते हैं तो आप सीड बिल्कुल भी परचेस ना करें। अक्टूबर नवंबर में इनकी पौध भी नर्सरी में मिलने लगती हैं। इसके अलावा गड्डी वाले प्लांट जो कि 10 से 15 रुपए में मिल जाते हैं वो भी आप परचेज़ कर सकते हैं। इनमें से मैक्सिमम प्लांट आपको गड्डी में ही आसानी से मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है ये पॉपी। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर लगते हैं। फ्लावर भी काफ़ी सारे कलर में आते हैं। फ्लावर का साइज़ बहुत ही बड़ा होता है। इन्हें आप कंटेनर में भी ग्रो कर सकते हैं और ये सीड से आसानी से ग्रो हो जाते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाते हैं, इसलिए एक बार अपने गार्डन में ऐड करेंगे तो हमेशा आपके गार्डन में बने रहेंगे। कॉर्न फ्लावर देख सकते हैं, फ्लावर दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, काफ़ी सारे कलर में आते हैं। इन्हें भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। स्वीट एलाइसम, इनके भी फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं। ये हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। इसके अलावा इस तरह के रेलिंग प्लांटर में भी ये सुंदर लगता है। इसे भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ढेर सारे सीड बनाते हैं, इसलिए इन्हें हर साल आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है पिटूनिया। ये विंटर का सबसे खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है, काफ़ी सारे कलर में आते हैं। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाते हैं।
आइस प्लांट, इसे इस साल मैंने पहली बार अपने गार्डन में ऐड किया था। ये भी काफ़ी सारे कलर में आते हैं और इन्हें मैं गड्डी में ही लेकर आया था, जो कि ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे मिला था। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाते हैं, लेकिन सीड के लिए काफ़ी वेट करना पड़ता है। इसलिए इसमें अगला प्लांट है नेस्टेशियम। इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाते हैं। इन्हें भी आपको हर साल ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हैंगिंग बास्केट में भी ये बहुत ही सुंदर लगते हैं और इसके सीड जिस भी कंटेनर में गिर जाते हैं, नेक्स्ट ईयर ये अपने आप ग्रो हो जाते हैं। ये इनकी वेरिगेटेड वैरायटी है। फ्लॉक्स, इनके फूलों से हल्की हल्की सी खुशबू आती है। फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं। सीड से आप इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इनके सीड आपको ऑनलाइन आसानी से मिल जाते हैं। नर्सरी में काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। कैलेंडुला, इससे भी आप सीड से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्लावर भी ढेर सारे कलर में आते हैं। इनके सीड को भी आपको हर साल परचेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये ढेर सारे सीड बनाते हैं। विंटर कॉस्मोस, इनके फ्लावर भी देखने में सुंदर लगते हैं और इनकी पत्तियाँ भी देखने में सुंदर लगती हैं। फ्लावर भी ढेर सारे कलर में आते हैं। इन्हें भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके सीड भी आपको नर्सरी में आसानी से मिल जाएंगे। एनुअल क्राइसेंथेमम, इनके सीड को भी आपको हर साल परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ढेर सारे सीड बनाते हैं। इनके भी फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं। फ्लावर से खुशबू भी आती है। अफ्रीकन डेजी, इससे भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं फ्लावर दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है। हॉलीहॉक, इनके भी फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाता है, जिससे नेक्स्ट ईयर आप अपने गार्डन के सीड से इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। डायंथस, इसे भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। अगर आपके पास ये प्लांट बचे हों तो इस टाइम आप इसकी ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। बारिश में इनकी कटिंग का रिज़ल्ट और भी अच्छा देखने को मिलता है। स्वीट विलियम, ये भी देखने में डायंथस जैसे ही लगते हैं, लेकिन फ्लावर का साइज़ छोटा होता है और फ्लावर गुच्छों में खिलते हैं। वर्बीना, फ्लावर देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। ये प्लांट हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। इसे भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। एंटीरेनियम डॉग फ्लावर, इनके भी फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं। इन्हें भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके सीड भी आपको नर्सरी में आसानी से मिल जाएंगे।
डेजी, ये प्लांट बहुत ही सुंदर लगता है। छोटे छोटे पत्ते और छोटे छोटे फ्लावर खिलते हैं जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। काफ़ी सारे कलर में इनके फ्लावर आते हैं, इन्हें भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। मैरीगोल्ड, इसे तो आप एक बार अपने गार्डन में ऐड कर लेते हैं तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है और टाइम टाइम पर फ्लावरिंग करता रहता है। इस फ्लावरिंग प्लांट का नाम मुझे नहीं पता है, अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। काफ़ी बार मैंने इसे अपने वीडियो में शेयर किया है। सिनेरेरिया, देख सकते हैं फ्लावर देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, छोटे छोटे फ्लावर होते हैं, ढेर सारे कलर में इनके फ्लावर आते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाता है, इसे आप सीड से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इम्पेशन, ये हैंगिंग बास्केट वाला इम्पेशन है, इन्हें भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये प्लांट कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है डहलिया, इसे भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये प्लांट कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आपके पास डहलिया प्लांट है तो आप इस टाइम इसकी ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इसकी छोटी-छोटी कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है। तो, तो ये थे कुछ Winter Flowering प्लांट जिन्हें आप सीड से ग्रो कर सकते हैं, जिनके सीड आपको नर्सरी में या फिर ऑनलाइन आसानी से मिल जाएंगे। अगर आपके सीड का रिज़ल्ट आपको अच्छा नहीं देखने को मिलता है तो आप सीड परचेस ना करें। अक्टूबर नवंबर में सैपलिंग नर्सरी में मिलने लगती हैं, वो आप परचेस कर सकते हैं। वो अक्टूबर नवंबर में आपको सैपलिंग नर्सरी में पाँच से दस रुपये में मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप गड्डी वाले प्लांट लेंगे तो गड्डी वाले प्लांट दस से बीस रुपये में मिल जाएंगे। तब तक के लिए आप कुछ Winter Flowering प्लांट जो कि कटिंग से ग्रो हो सकते हैं वो आप इस टाइम ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि डहलिया हो गया, गुलदाउदी हो गया, बिगोनिया हो गया, बर्बीना हो गया, कलांचू हो गया। ऐसे बहुत सारे प्लांट होते हैं जिन्हें आप इस टाइम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग। ये जो आप फोटो।